हेलो फ्रेंड्स, मैं नहीं करूंगा आपको bore because I know you want to learn more. इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहें so that you should have fun more. Friends, आप सभी का Study Tips चैनल में स्वागत है। I am professor Rakesh Aswani. तो इस चैनल में मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। आज जो हम टॉपिक कवर करने जा रहे हैं उसका नाम है Sole Trading Concern और Sole Proprietorship प्लस उसके features. तो चलिए स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स। सबसे पहले what is Sole Trading Concern और Sole Proprietorship. सोल का मतलब होता है सिंगल पर्सन, एक अकेला इंसान जो बिजनेस करता है। प्रोप्राइटर का मतलब होता है ओनर, तो बिजनेस का अकेला मालिक। अगर एक बिजनेस चलाया जा रहा है उसका अकेला मालिक है तो उसको हमने नाम दे दिया Sole Proprietorship और Sole Trading Concern. Under Sole Trading Concern आप कोई भी बिजनेस कर सकते हो, कोई भी छोटा मोटा बिजनेस किया जा सकता है। हमारे आजू बाजू में कई सारी ऐसी दुकानें चलती रहती हैं जो बेस्ट एग्जांपल है किसके, Sole Trading Concern के, जैसे किराने की दुकान हो, जनरल स्टोर की दुकान हो, मेडिकल की शॉप हो, ब्यूटी पार्लर हो, ऐसी कई सारी दुकानें हमारे आजू बाजू में चलती रहती हैं। कोई भी बिजनेस इसमें स्टार्ट किया जा सकता है। तो चलिए देखते हैं सबसे पहले introduction of Sole Trading Concern और Sole Proprietorship. तो पहला पहला पॉइंट आपके सामने स्क्रीन पे जो मैं बता चुका हूं, sole means single person. Meaning एकदम सिंपल है, the business organisation which is owned, managed and controlled by single person is called Sole Trading Concern. The business organisation which is owned, managed and controlled by single person is called Sole Trading Concern. It is also known as one man show business कह सकते हैं। क्यों कह सकते हैं फ्रेंड्स इसको वन मैन शो बिजनेस? क्योंकि सारे काम प्यून से लेकर प्रिंसिपल तक सारे काम, कई प्रकार के रोल एक ही बंदा फॉलो करता है, एक ही बंदा सारे काम करता है, इसके लिए इसको नाम दे दिया गया वन मैन शो बिजनेस, या फिर हम इसे कह सकते हैं sole proprietorship. It is the oldest and simplest form of organisation. ये सबसे पुराने टाइप का और सबसे आसान टाइप का organisation है। ऐसा क्यों कहा गया? क्योंकि सबसे पहले Sole Trading Concern को स्टार्ट किया, इसके लिए ओल्डेस्ट फॉर्म ऑफ organisation है। इसको शुरू करना बहुत आसान है, इसके लिए इसको नाम दिया गया simplest form of organisation. The person who conduct this business is called sole trader और Sole प्रोप्राइटर। जो बंदा ये बिजनेस में इन्वॉल्व है उसको आप सोल ट्रेडर भी कह सकते हैं, सोल प्रोप्राइटर भी कह सकते हैं। एनी पर्सन यानी कोई भी व्यक्ति With limited capital, यानी थोड़ा सा पैसा इन्वेस्ट करके, थोड़ा सा स्किल उसके पास, नॉलेज टैलेंट रहेगा, थोड़ा सा दिमाग यानी इंटेलिजेंस रहेगा, तो वो अपना कोई भी बिजनेस को स्टार्ट कर सकता है। तो any person with limited capital, skill and intelligence can start sole trading concern. Example मैं आपको ऑलरेडी दे चुका हूं, चाहे वो जनरल स्टोर हो, मेडिकल स्टोर हो, ब्यूटी पार्लर हो या और कोई भी बिजनेस हो सकता है। कोई भी बिजनेस हम इस अंडर जो है Sole Trading Concern स्टार्ट कर सकते हैं। Let us see the definition. अब दो डेफिनेशन Sole Trading के बताए गए हैं। पहला definition according to professor Hansen ने दिया है, sometimes known as one man business. मैं ऑलरेडी बता चुका हूं, इसको वन मैन बिजनेस कहते हैं क्योंकि सारे काम एक ही बंदा, सारे रोल एक ही व्यक्ति प्ले करता है। It is a type of business unit, ये एक बिजनेस यूनिट है। One person is solely, solely यानी individually responsible for providing the capital, एक ही बंदा पैसा ला रहा है, for bearing the risk of enterprise, वो खुद ही रिस्क उठा रहा है, and management of the business, वो खुद ही अपने बिजनेस को मैनेज कर रहा है। अगर आपको ये डेफिनेशन डिफिकल्ट लगता है तो नेक्स्ट डेफिनेशन है प्रोफेसर जेम्स लुंडी का डेफिनेशन है, sole proprietorship is a is an informal type of business. Informal यानी ये एक तरह का पर्सनल organisation है, ओन्ड बाय वन पर्सन। आप कोई भी डेफिनेशन एग्जाम में लिख सकते हैं। Let us see the features of sole trading concern. Point number one is individual ownership. Friends, यहाँ पे पहला पॉइंट एकदम सिंपल है। इंडिविजुअल यानी सिंगल ओनरशिप है। बिजनेस में जितने भी एसेट्स हैं, फर्नीचर एक्सेट्रा जो भी हैं, it belongs to one person. तो इसमें सारा पैसा एक ही बंदे ने लगाया। किसने लगाया? सोल ट्रेडर ने लगाया। तो यहाँ पे इंडिविजुअल ओनरशिप है, ये अपने बिजनेस का अकेला मालिक है। अकेला मालिक का तो पॉइंट नंबर टू उसी से कनेक्टेड है, no sharing of profit and risk. In sole trading concern there is no sharing of profit and risk, यानी all the profits are enjoyed by sole trader alone. सारा प्रॉफिट अकेले सोल ट्रेडर खुद एंजॉय करेगा क्योंकि वो अपने बिजनेस का मालिक है। अगर कल को बिजनेस में नुकसान हुआ है, कोई भी रिस्क है, तो उसको वो अकेले बेयर करेगा। Point number three is self employment. Sole trading concern is best for self employment. अगर आपको किसी के अंडर काम नहीं करना है या आपको अपनी पसंद का जॉब नहीं मिल रहा है तो आप कोई भी अपना बिजनेस स्टार्ट कर सकते हो। बस आपके पास थोड़ा सा कैपिटल होना चाहिए। आजकल तो बैंक से भी आसानी से लोन मिलता है, गवर्नमेंट ने कई सारे स्कीम्स निकाले स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज के लिए, तो थोड़ा सा कैपिटल चाहिए, थोड़ा सा स्किल टैलेंट आपके पास होना चाहिए, आप कोई भी धंधा शुरू कर सकते हो। फ्रेंड्स, कोई भी धंधा छोटा नहीं होता और धंधे से बड़ा कोई धर्म नहीं होता, तो आप कोई भी बिजनेस कर सकते हो and it is best for self employment. तो तीन चीजें चाहिए, कैपिटल, स्किल एंड इंटेलिजेंस। आप शुरू कर सकते हो कोई भी business. Point number four is local market operations. ये क्या होता है?
ये जो बिजनेस है स्मॉल स्केल पे कंडक्ट किया जाएगा तो sole trader covers a dash area, local area, आजू बाजू का एरिया ही ये कवर कर पाएगा। ज्यादा करके आजू बाजू के लोग ही यहाँ शॉपिंग करने के लिए आने वाले हैं। जैसे आपके घर के आजू बाजू में जो दुकानें होती है, ज्यादा करके वहां के आजू बाजू के लोग ही शॉपिंग करने के लिए आते हैं। तो sole trader operates in a dash market, local market exam में पूछा जा सकता है। Point number five is no separate legal status. No separate legal status यानी in the eyes of law sole trader and his business, sole trading concern and his owner both are one and same person in the eyes of law. कानून की नजर में बिजनेस और उसका मालिक दोनों एक हैं। इसको समझने के लिए मैं पॉइंट नंबर सेवन पे जाऊंगा, लेकिन उसके पहले हम पॉइंट नंबर सिक्स पे आ जाते हैं। तो पहले पॉइंट नंबर फाइव याद रखिए क्या है, नो सेपरेट लीगल स्टेटस, यानी इसको अलग पहचान नहीं दी गई है। बिजनेस और उसका मालिक दोनों एक ही है, क्योंकि ये एक पर्सनल यानी informal type of business organisation है। इसी पॉइंट को मैं डिटेल में एक्सप्लेन करूंगा पॉइंट नंबर सेवन में। पॉइंट नंबर सिक्स क्या दिया गया है फ्रेंड्स, मिनिमम गवर्नमेंट रेगुलेशन यानी मिनिमम गवर्नमेंट कंट्रोल। यहां पे गवर्नमेंट हमारे बिजनेस में ज्यादा इंटरफेयर नहीं करेगी। There is no specific act for sole trading concern. Sole trading के लिए कोई अलग से एक्ट भी नहीं है। इसको शुरू करना बहुत आसान है, बस जनरल रूल्स एंड रेगुलेशंस को जो टैक्स लॉ और लेबर लॉ रहता है उसको हमने फॉलो करना है, तो इसको आसानी से हम स्टार्ट कर सकते हैं। गवर्नमेंट इसमें ज़्यादा इंटरफेयर नहीं करती। Point number seven is unlimited liability. In sole trading concern liability of जो है सोल ट्रेडर इज अनलिमिटेड. एक मार्क का ब्लैंक है। Liability of sole trader is dash, it is unlimited. Unlimited liability क्या होता है फ्रेंड्स, यानी if there are heavy losses in business, business में अगर हैवी लॉसेस होते हैं तो हैवी लॉसेस पे करने के लिए business assets are not sufficient. Business assets बेचने के बाद भी हम सारे लायबिलिटीज को पे नहीं कर पा रहे हैं, इन दैट केस हमें हमारे पर्सनल एसेट्स बेचने पड़ेंगे। किसको पर्सनल एसेट्स बेचने पड़ेंगे? पर्सनल एसेट कौन बेचेगा? सोल ट्रेडर बेचेगा, क्योंकि उसकी लायबिलिटी क्या है? अनलिमिटेड है। यानी बिजनेस एसेट्स बेचने के बाद भी अगर वो कर्जा नहीं चुका पा रहा है तो थर्ड पार्टी को पे करने के लिए उसको अपने पर्सनल प्रॉपर्टी तक बेचनी पड़ सकती है। क्योंकि पॉइंट नंबर फाइव में आपको बताया गया था no separate legal status in the eyes of law, business और उसका मालिक एक है, यानी no difference between business property and personal property. Business property कम पड़ रही है तो सोल ट्रेडर को अपनी पर्सनल प्रॉपर्टी बेचते रहनी है, और तब तक बेचते रहनी है जब तक वो क्रेडिटर्स का, थर्ड पार्टी का कर्जा चुका नहीं देता। फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूं कि आज का ये वीडियो आपको अच्छा लगा रहेगा। अगर आपको अच्छा लगा है तो इसको लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you all for your love and support.